हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पैसे की बात में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग Andhra bank, corporation bank and union bank के मर्जर के बारे में बात करेंगे। दोस्तों इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पे मैंने corporation bank and union bank के मर्जर के बारे में बात किया था, मतलब इनके IT integration के बारे में बात किया था, because इनका IT integration काफी पहले हो चुका था, लेकिन अभी अभी Andhra bank and union bank का IT integration अभी कंप्लीट हुआ है। तो हम लोग इस वीडियो में Andhra bank and union bank के कस्टमर के लिए यहाँ पे बात करेंगे। आप यदि कॉर्पोरेशन बैंक के कस्टमर हैं और यदि आपने पिछला वीडियो नहीं देखा तो आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं, because merger के बाद में दोनों में सेम ही बदलाव हुए हैं। तो सबसे पहले यदि हम बात करें इंटरनेट बैंकिंग के बारे में, तो पहले आपको क्या करना पड़ता था, जैसे आप आंध्रा बैंक के कस्टमर हैं तो आंध्रा बैंक का आपको इंटरनेट बैंकिंग यूज करना पड़ता था। उसी तरीके से कॉर्पोरेशन बैंक के कस्टमर के लिए कॉर्पोरेशन बैंक का इंटरनेट बैंकिंग यूज करना पड़ता था। लेकिन अब IT integration के बाद में अब आप यूनियन बैंक का इंटरनेट बैंकिंग यूज करेंगे। जैसे यदि मैं यहाँ पे रिटेल लॉगिन पे क्लिक करता हूँ और यदि आप पहले क्लिक करते होंगे तो यहाँ पे आपको आंध्रा बैंक के लिए स्पेशल आपको लिंक मिलता होगा और साथ में आपको कॉर्पोरेशन बैंक के लिए स्पेशल लिंक मिलता होगा और साथ में आपका यूनियन बैंक के लिए स्पेशल लिंक होता होगा। लेकिन अब डायरेक्टली आप यूनियन बैंक का इंटरनेट बैंकिंग यूज कर सकते हैं। जैसे आप कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सेम क्रेडेंशियल मतलब सेम आईडी पासवर्ड आपको डाल के यहाँ पे यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का इंटरनेट बैंकिंग यूज करना है। उसी प्रकार से Mobile Banking भी अब आपको यूनियन बैंक का यूज करना था और जो आपका पहले आपका यूजर आईडी एंड पासवर्ड था वही आपको डाल के यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का आपको Mobile Banking यूज करना है। और साथ में आपको यदि आप UPI यूज करते हैं तो वहां पे अब आपको आंध्रा बैंक या फिर कॉर्पोरेशन बैंक की जगह union bank of India select करना है। उसी प्रकार से यदि हम बात करें अकाउंट नंबर के बारे में तो अकाउंट नंबर आपका चेंज नहीं किया गया है, मतलब जो आपका पहले अकाउंट नंबर था वही आपका अकाउंट नंबर रहेगा। लेकिन यदि हम बात करें IFSC Code के बारे में तो आपका IFSC Code चेंज हो चुका है क्योंकि आपका ब्रांच एक दूसरे के साथ में इंटीग्रेट हो चुका है। और यदि हम बात करें ओल्ड IFSC Code का, तो जो आपका ओल्ड IFSC Code जो वो Andhra bank and corporation bank में यूज करते थे वो अभी इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस तक काम करेगा, उसके बाद में आपका ओल्ड IFSC Code काम नहीं करेगा। तो यदि आपने कहीं अपना अकाउंट नंबर, IFSC Code वगैरह दे रखा है तो वहां पे यदि पॉसिबल होगा तो अपना IFSC Code अपडेट कर ले, क्योंकि इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस के बाद में हो सकता है कि आपके अकाउंट में पैसे रिसीव नहीं हो। लेकिन यदि मान के चलो कि ओल्ड IFSC Code आपका चेंज करना पॉसिबल नहीं होगा तो उसको रहने दे, हो सकता है कि ओल्ड IFSC Code काम करने का जो डेट है उसको बढ़ाया जा सके। उसी प्रकार से यदि हम बात करें कस्टमर आइडेंटिफिकेशन नंबर मतलब सीआईएफ नंबर या फिर कस्टमर आईडी की, तो कस्टमर आईडी भी आपका चेंज नहीं हुआ है, मतलब जो आपका पहले कस्टमर आईडी था वही आपका रहेगा। और यदि हम बात करें एमआईसीआर कोड का, तो एमआईसीआर कोड आपका चेंज हो चुका है क्योंकि एमआईसीआर कोड ब्रांच के साथ में होता है, मतलब जैसे आपका IFSC Code आपको मिलता है उसी प्रकार से आपको एक ब्रांच का आपको एमआईसीआर कोड मिलता है। जैसे IFSC Code आपका होता है ऑनलाइन ट्रांजेक्शन के लेन देन के लिए और एमआईसीआर कोड का यूज होता है चेक ट्रांजेक्शन में। उसी प्रकार से यदि हम बात करें डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड के बारे में, तो डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड पे कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। मतलब यदि आप आंध्रा बैंक या, या फिर कॉर्पोरेशन बैंक के यदि डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड यूज करते थे तो वो अभी चलते रहेगा जब तक आपका एक्सपायरी ना हो। एक्सपायरी के बाद में आपका automatically union bank of India का आपको डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड मिलेगा। लेकिन यदि आप चाहें तो अभी भी बदला बदलवा सकते हैं, लेकिन आपको रिप्लेसमेंट फीस वहां पे देना पड़ेगा। उसी प्रकार से यदि हम बात करें आपका Passbook के बारे में, तो Passbook देखो आपको चेंज कराना पड़ेगा, बिकॉज यदि मान के चलो कि आप मशीन में जाते हो Passbook अपना प्रिंट कराने, तो वहां पे यदि आंध्रा बैंक या फिर कॉर्पोरेशन बैंक वाला Passbook आप लेके जाते हो तो वहां पे प्रिंट नहीं होगा, क्योंकि पहली बात तो आपका साइज का डिफरेंस होगा और दूसरी बात वहां पे बारकोड चिपका हुआ होता है, मतलब Passbook में बारकोड चिपका हुआ होता है, तभी आपका मशीन से प्रिंट होगा। तो आप अपना Passbook चेंज करा लेना, क्योंकि आपको नया IFSC Code भी मिलेगा और साथ में आपको नया MICR कोड भी मिलेगा। उसी प्रकार से यदि हम बात करें चेकबुक के बारे में, तो बिकॉज आपका MICR कोड चेंज हो चुका है तो आप चाहे तो अभी इकतीस मार्च तक ओल्ड चेकबुक यूज कर सकते हैं, लेकिन आप अपना चेकबुक चेंज करा लेना कोई भी ताकि कोई भी परेशानी ना हो। उसी प्रकार से यदि हम बात करें स्विफ्ट कोड के बारे में, मतलब यदि आप गूगल एडसेंस या फिर आउट ऑफ इंडिया से कहीं से भी पेमेंट रिसीव करते हैं तो आप आपको यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का आपको स्विफ्ट कोड यूज करना पड़ेगा। आप अपने राजधानी का यूज कर सकते हैं और जो आपका ओल्ड स्विफ्ट कोड था वो अभी इकतीस मार्च 2021 तक अभी काम करता रहेगा, लेकिन आप अभी के अभी अपना स्विफ्ट कोड अपडेट करा लें। इसके अलावा यदि आप जैसे आंध्रा बैंक या कॉर्पोरेशन बैंक के कस्टमर थे तो अब तो आप यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के कस्टमर बन चुके हैं। तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में आपको क्या मिनिमम एवरेज बैलेंस मेंटेन करना पड़ेगा और उसके क्या फीस एंड चार्जेस है, इसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, तो आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में या फिर पिन कमेंट में आप वहां पे लिंक पे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा और शेयर करने के बाद में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो इसी तरीके की तो आपको नोटिफिकेशन मिल पाए।